हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, आप Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे Hinduja ग्लोबल सॉल्यूशंस लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो 20% के आसपास इसमें जंप देखने को मिला, जस्ट because of दो बड़े धमाके हुए हैं। ऑफ कोर्स काफ़ी बड़ी न्यूज़ है डिविडेंड को लेके और बोनस को लेके। क्या न्यूज़ है, एग्जैक्टली कितना डिविडेंड देने वाला है, क्या कितना बोनस मिलेगा, पूरा डिस्कशन इस वीडियो के थ्रू करेंगे। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, अदरवाइज एक लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज़ मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें तो एक नया बावन हाई भी सेट किया है, उनतालीस सौ बीस रुपये इसका आज का हाई है और एक नया बावन हाई भी है। एंड अपार्ट फ्रॉम अगर लो की बात करें पैंतीस सौ तीस रुपये इसका आज का लो। अगर बावन लो की बात करें एक सौ एक हज़ार तिरपन रुपये से चलना स्टार्ट हुआ था और उनतालीस सौ बीस रुपये अभी, जो कि मार्केट में काफ़ी अच्छा खासा फ्लक्चुएशन देखने को मिला है। एंड अगर बात करें इसके मैक्सिमम की तो गाइस टोटली टोटली पीक पर है, जो इसका बावन हाई है वही इसका मैक्सिमम है। आईटी सर्विस मैनेजमेंट कंपनी है, काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन में है। अभी बात करें हिंदुजा ग्रुप जो इसकी पेरेंट कंपनी है, एंड अशोक लीलैंड जो है वो भी इसी का ही पार्ट है। तो गाइज ऑफ कोर्स काफ़ी बड़ा ग्रुप है। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो काफ़ी सारी चीज़ें स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। आज के वॉल्यूम ट्रेड की बात करें तो साढ़े तीन लाख क्वांटिटी के आसपास जो कि एनएसई पे वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। बीएसई की बात करें तो बीएसई पर साढ़े बाईस हज़ार क्वांटिटी के आसपास ही वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। एंड अगर बात करें इसके शॉर्ट एनालिसिस की तो चौदह स्ट्रेंथ है, एक वीकनेस है, छः अपॉर्चुनिटीज है, दो थ्रेट नजर आ रहे हैं। एंड अगर बात करें फेस वैल्यू की तो दस रुपये इसकी फेस वैल्यू मार्केट में मौजूद है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें जो आज की तो गाइस ऑफ कोर्स जो कि बीस परसेंट के बाद काफ़ी सारी सेलिंग हुई है, जिसके बाद जो कि काफ़ी नीचे भी आया है, दस परसेंट के आसपास से डाउनफॉल इसमें देखने को मिला है। अगर बीस परसेंट का यहाँ पर अगर कंपैरिजन किया जाए तो। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें इसमें जो सेंटीमेंट की तो सिक्सटी सेवन परसेंट बाई का, thirty three percent sell and zero percent hold करने का सेंटीमेंट इसमें नजर आ रहा है। एंड इसके अलावा अगर बात करें इसके फाइनेंशियल की तो फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी बेहतरीन है। रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पर रेवेन्यू में ऑफकोर्स जो कि जंप देखने को मिला है, ईयर ऑन ईयर हो या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो। नेट प्रॉफिट की बात करें तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर भी अर्न किया है, इवन जो कि दोनों साइड से year on year plus quarter on quarter jump देखने को मिला है। ईपीएस की बात करें तो सेम सिचुएशन यहाँ पर ईपीएस की है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें शेयर होल्डिंग की तो प्रमोटर होल्डिंग जो कि sixty seven point nineteen percent दो क्वार्टर से बिल्कुल स्टेबल है। नो डाउट कि मार्च से अगर जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन का कंपैरिजन किया जाए तो पॉइंट जीरो वन परसेंट के साथ होल्डिंग को डिक्रीज किया गया था। हर दो क्वार्टर में यहाँ पर होल्डिंग को डिक्रीज किया जा रहा है। ऑफकोर्स ये एक हल्का सा थ्रेट बोल सकते हैं इसको। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की तो seven point zero three percent के साथ डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की होल्डिंग है। यहाँ पर अगर डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की बात करें तो होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है सितंबर क्वार्टर में, करीब करीब आधा कर दिया गया है। एंड एफआईआई की बात करें तो एफआईआई की होल्डिंग ऑलरेडी फ्लैश आउट हो चुकी है। नो डाउट कि एक अच्छी खासी होल्डिंग यहाँ पर एफआईआई की भी मौजूद थी, बट अभी बिल्कुल जीरो है। एंड पब्लिक होल्डिंग की बात करें तो पब्लिक होल्डिंग में उछाल आया ऑफकोर्स यहाँ पर जो कि होल्डिंग जो कि इक्कीस पॉइंट तिरसठ परसेंट से जो दो क्वार्टर, अगर लास्ट दो क्वार्टर का कंपैरिजन किया जाए तो लगातार यहाँ पर होल्डिंग में ज़्यादा चेंजेस नहीं है। अच्छी खासी होल्डिंग पब्लिक की है। ऑफ कोर्स ये एक अच्छा साइन नहीं है, जितनी पब्लिक होल्डिंग ज़्यादा होगी शेयर प्राइस के मेंटेन रहने के काफ़ी चांस होते हैं कि एक प्राइस लेवल पे वो मेंटेन रहे। बट अभी यहाँ पर डबल धमाका ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है, वो क्या है वो भी देखेंगे। सो अदर्स की बात करें तो अदर्स की होल्डिंग एक बार ही आई थी मार्च 2021 में 0.01% के साथ, एंड अभी जो कि बिल्कुल फ्लश आउट हो चुकी है, कोई भी होल्डिंग मौजूद नहीं है। एंड इसके अलावा अगर बात करें इसमें जो कि न्यूज़ की, तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ आई है, उस न्यूज़ पर चलते हैं। तो गाइस ये न्यूज़ है Hinduja Hinduja global solution surges 19% hit record high on bonus issue plan. So guys यहाँ पर बोनस दिया जाएगा ऑफ कोर्स, जो कि जनवरी 6 को यहाँ पर एक मीटिंग है, उसमें जो कि बोनस का प्रपोजल कंसीडर किया जाएगा कि कैसे कितना बोनस देना है, वो सारी चीज़ें छः छः जनवरी को जो मीटिंग होगी उसमें डिसाइड किया जाएगा। एंड अपार्ट फ्रॉम जो कि इंट्रीम डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट हो सकता है यहाँ पर, अगर कोई इंट्रीम डिविडेंड निकल के आता है तो। और अगर बात करें इस न्यूज़ की तो ऑफकोर्स गाइस ये न्यूज़ हर जगह फ्लैश है। Hinduja group hits record high on bonus issue plan. So guys काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ है, डबल धमाका यहाँ पर जो कि देखने के लिए ऑफकोर्स हर कोई यहाँ पर वेट कर रहा है, जो कि डिक्लेरेशन होगा यहाँ पर 6 जनवरी को, जो कि बोर्ड मीटिंग है, उस बोर्ड मीटिंग में ये डिसाइड किया जाएगा। So thanks lot for watching the video, please take care, please like comment share and subscribe. Thank you, take care.